नमस्कार दोस्तों प्रॉब्लम हो रही है। जैसे कि नेगेटिव आइडिया या कोई भी चीज समझने में देर लगना और याद दास कम होना और साथ में हेल्थ इस्यूस होना जैसे कि परिकार्डियम और कफ की प्रॉब्लम आ रही है। आप सोच रहे होंगे कि ये प्रॉब्लम्स क्यों आ रही है। ये प्रॉब्लम क्रियेट हो सकती है अगर नोर्थ इस्ट डायरेक्शन की एनरजी इंबैलन्स हो उसका ये एक कारण हो सकता है। चलिए हम इसको डिटेल में जानते हैं। आप सभी जानते हैं कि हमारे घर की हर दिशा का वास्तु में विशेश महत्व होता है। बहुत से लोग मानते हैं कि दिशाए केवल चार होती हैं उत्तर, दक्षिन, पूर्व और पश्चिम। लेकिन ये एक आम गलत फहमी है। वास्तु शास्तर के अनुसार दिशाओं की संख्या चार नहीं बलकी 9 होती है। जी हाँ, आपने बिलकुल सही सुना। जैसे कि दोस्तो वास्तु के अनुसार 9 दिशाए हैं जिसमें North, Northeast, East, Southeast, South, Southwest, West, Northwest and Center जैसे कि आप स्क्रीम पे देख रही हैं। ये सभी दिशाएं अलग-अलग ऊर्जाओं का प्रतिनिधित्व करती हैं और हर दिशाओं की अपनी एक ऊर्जा होती है। अगर इन दिशाओं की ऊर्जा संतुलन में न हो तो इससे आपके जीवन में नकारात्मक्ता, तनाव, काफ और अन्य समस्याएं उपन्ध हो सकती हैं। अब इसका क्या समाधान है? मार्केट में ऐसे कहीं सारे आप्शन है, पर हम एक ऐसी रेमेडी लाए हैं, जो आपके घर में कोई तोरफोर्ड नहीं करनी पड़ेगी और समाई बरबाद नहीं होगा। पेश है नोर्थ इस्ट गूस्टर बाई रेमेडी वाला। जी बिलकुल दोस्तों ये एक हमारा पोर्टेबल डिवाइस हैं। अगर नोर्थ इस्ट डाइरेक्शन की एनरजी कम होया या इम्बैलन्स हो, तो ये आपकी मदद करता है एनरजी को बैलन्स करने में। आप घर या ओफिस में इसका उप्योग कर सकते हैं। तो है कमाल का गैजिट। अब जानते हैं कि इसका उप्योग कैसे करना है। इस डेवाइस के पिछे एक रेड कलर का स्टीकर होता है। उसको निकाल कर आपको नोर्थ इस्ट डाइरेक्शन में लगा देना है। दोस्तो आप सोच रहे होंगे कि हमें कैसे पता चलेगा दिशा की एनरजी कम हो गई है। दोस्तो आपको ये डेवाइस को इंस्टॉल करने से पहले डाउजिंग टूल या पेंडूलम का उप्योग करना है। जिसे आपको पता चल जाएगा कि एनरजी लेवल ठीक है या नहीं। उसके बाद ये डेवाइस को इंस्टॉल करना है। उसके बाद आपको ये पेंडूलम या डाउजिंग टूल से चेक करना है कि उर्जा का प्रवाह कैसा है। इसके बाद आप महसुस करेंगे कि लाइफ मैं पॉजिटिविटी और आप अच्छा महसुस करेंगे। आप देखेंगे कि उर्जा में कितना अध्भुत बदलाव आया है। ये उपाय न केवल आपकी जीवनशैली को बहतर बनाता है, बलकि आपके घर के वातावर्ण को भी शुद्ध करता है। चलिए अब बात करेगे कुछ मेजर पॉइंट्स के बारे में। जब आप ये डिवाइस का उपयोग करते हैं, अगर उस डायरेक्शन में टॉलेट जैसी चीज है, तो आप इस डिवाइस का उपयोग ना करे। वास्तु शास्त्र के अनुसार नोर्थ इस्ट में टॉलेट नहीं होना चाहिए। अब जानते हैं कुछ क्वेश्चन के बारे में और साथ में देगे उसके अनसर। अगर हमने औरेड़ी इसका समाधान किया हो, तो क्या इसका उपयोग करना चाहिए। अगर आपने औरेड़ी समाधान किया हो, दूसरे माधिम से और एनर्जी कम हो रही हो, तो ये डेवाइस का उपयोग कर सकते हैं। क्या इस प्रोडक्ट को एनर्जाइस करना पड़ता है? ये डेवाइस औरेड़ी प्रियेनर्जाइस हैं। ये डिवाइस को घर बदलते वक्त हम अपने साथ ले जा सकते हैं। आप अपने साथ ले जा सकते हैं। जिन लोगों ने हमारी प्रोडक्ट का उप्योग किया है, उनके रिव्यूस देख सकते हैं। अगर आप चाहते हैं कि हमारा प्रोडक्ट को बाय करना, तो आप हमारी वेबसाइट से बाय कर सकते हैं, उसका लिंक हमारे बायो में है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो, तो कृप्या लाइक और सब्सक्राइब करना न भूले। साथ ही हमें कमेंट में बताएं कि आपने नोर्थ इस्ट पूस्टर का उप्योग कैसे किया और आपके अनुभव क्या रहे। धन्यवाद दोस्तों, मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए खुश रहें और सकारात्मक रहें।